ये GDP माइनस 23.9% का मतलब क्या होता है ये GDP क्या होती है अगर ये नहीं समझ में आ रहा तो बस इतना समझ लीजिए कि GDP खत्रे में मतलब आपकी जेब खत्रे में अभी भी आपको तरह तरह से भ्रहमित करने की कोशिश की जाएगी जैसे ये महमारी के कारण हुआ जिस पर किसी का बस नहीं था और सुनिये हम कोई अकेला देश थोड़े हैं जिसकी GDP इन दुनों इतनी खराब है हां और ये भी हमने आत्म निर्भर किया लोकल फ़र वोगल के लिए आवाज इठाई तो अब ये मैं आपको एके करके सिलसलेवार तर तरकों के साथ दूंगी तो पहला सवाल क्या कोविड ने सिर्फ हमारे देश की ही अर्थव्यवस्था को इतना आहत किया तो इसका जवाब इस ग्राफ से आप समझ सकते हैं जवाब है नहीं कोरोना की वजह से विश्व भर में सभी अर्थव्यवस्था इस वक्ट चर्मरा चीन जहां से यह बीमारी आई है उसको देख लीजे 3.2% पर ग्रो कर रहा है और इसके अलावा अगर आप देखें तो जपान, यूएस, जर्मनी, कैनडा, इतली, फ्रांस, यूके और इंडिया एकदम नीचे की तरफ जा रहे हैं और सबसे पूर परफॉर्मर कौन है यानि यह असली आखड़ा नहीं है, ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ, यह आपको आगे बताओंगी, लेकिन उससे पहले आपको यह बता दूं कि सिर्फ G7 ही नहीं, बलकि G20 देशों में भी हम सबसे खराब तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं, हम सबसे पिछड़े हुए हैं, और यह आत्म निर्भर और लोकल फर वोकल से आगे आने वाले समय में स्थिती ठीक नहीं होगी, तो इसका जवाब है, आप फिर फस गए ना, यह सब नारों का इस्तमाल किया जाता है आपको भ्हमित करने के लिए, आपको यह दिखाने के लिए कि देखो देखो सरकार कितना का अब आप सोचेंगे, और आप यह भी मुझ से पूछेंगे कि ऐसा थोड़ी है कि इस दौरान हमारे किसी भी क्षेत्र ने या सेक्टर ने अच्छा काम नहीं किया, तो बिल्कुल सही कह रहे हैं, इस दौरान अगर किसी सेक्टर ने सबसे अच्छा काम किया है, तो वो है हम हमारा क्रिशी इक्षेत्र, आग्रिकल्चर, फिशिंग और फॉरस्ट्री जो अभी भी 3.4% की ग्रोथ से आगे पड़ रहे हैं और ये जरूर आट अव गॉड है क्योंकि अगर इंद्रदेव महर्बान नहीं होते तो हमारे किसानों को इतना अच्छा मॉंसून नहीं और ट्रेड, होटेल, ट्रांसपोर्ट जो पूरे लॉक्डाउन में सबसे पूरी तरह से बंद थे वो 47% नीचे गिरे अब आप पूछेंगे तो ये तो हर देश में हुआ होगा ना नहीं इसका सबसे बड़ा कारण रहा 130 करोड की आबादी वाले देश में उस समय स्ट्रि तो हमने प्रवासी मजदूरों की मौत की खबर अब हो सकता आप मुझ से ये पूछें कि ये तो पहली तिमाही है ना इसमें लॉक्डाउन था आप देखिए सब अनलॉक होगे आप सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम जबरदस्ती का ऐसा डर पैदा कर रही हो तो मैं आपको बताओं कि ये जून क्वाटर जो है जिसको पहली तेमाही आप बोल रहे हैं इसके आंकड़े इतने इंपोर्टन्ट क्यों है ये मैं आपको समझाओंगे लेकिन उससे पहले जो मैं आपसे पहले एक बात कही थी उसका जवाब दे देती हो मैं आपसे पहले क्या कहा था कि म से वास्ट है हमारे देश में उसका तो कोई आंकड़ा ही नहीं अभी तक और जब उसका आंकड़ा क्योंकि बन तो सब कुछ था खराब तो सब कुछ था रुक तो सब कुछ गया था तो जब अनौर्गनाइस सेक्टर इसके अंदर मिलता तो ये आंकड़ा कितना होता साल जो बचा हुआ है उसकी एकॉनमिक परफॉरमंस जो है वो इन आंकड़ो पर निरभर करेगी यानि इसका इफॉक्ट आपको आने वाले समय में आने वाला जो पूरा साल है उसकी एकॉनमिक परफॉरमंस पर दिखाई देगा अब ये जो फर्स्ट और है इसके अंदर गया तो कई तरह से supply constraint शुरू हो गया, economic activity बंध हो गई, आपकी jobs पर आ गई, jobs कई लोगों की चली गई, आपको loss of income हो गया, जब आपको loss of income होना शुरू हो गया, jobs चली गई, तो यह जो supply side है, यह demand side की तरफ चली गई, यानि कि demand constraint भी शुरू हो गई, कई लोग, जो कि आप, ह हम सब यह करते हैं कि हमारे पास savings होती है, हम बहुत हद तक अपने savings पर निर्भर करते हैं, लेकिन जब हमारे हाथ में पैसा ही नहीं आएगा, तो हम सेव कहां करेंगे, और जब हमें यह पता है कि हमारे पास saving भी नहीं है, हाथ में पैसा भी नहीं आ रहा है, तो खर्च कौ अप्लाइ कंस्टेंट की तरफ चला जाएगा जिससे इसकी शुरुवात हुई थी और इसमें सबसे जादा प्रभावित होंगे हमारे MSME जिससे की खबने देखी है कि बहुत सारे graduates ऐसे ऐसे काम करने को मजबूर हो गए हैं जो उनकी skill उनकी degree को सूट नहीं करता जैसे कि कोई कहीं पर security guard का काम कर रहा है कोई कहीं पर pantry का काम कर रहा है क्योंकि jobs नहीं है अभी तक job नहीं थी लेकिन शायद कुछ हद तक उमीद थी लेकिन आन है गरीबी बढ़ सकती है भुक मरी बढ़ सकती है को portion का शिकाद छोटे बच्चे हो सकते हैं और तो और कई लोग जो की गाओं की तरफ से urban areas में इसलिए आएंगे कि उनको वहां पर आकर नौकरी मिले employment मिले लेकिन मिलेगी नहीं क्योंकि काम नहीं है और जब काम नहीं मिल मिलेगा आए वहां पर है तो हो सकता है कि आपको सड़कों पर भीख मांगते वे लोग जाद नजर आ जाएं तो इसलिए अब आप ये भी कहेंगे कि फिर आप ही बताइए solution क्या हमारे solution बताने सा तो कुछ होता है नहीं क्योंकि solution लगातार सरकार को बताए जाते हैं लेकिन इकॉनमिक एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ बैठकर अगर आप अपनी अर्थविवस्था को ठीक करना चाहते हैं उनके साथ बैठकर बात कीजिए समझी और उसको फिर आप ग्राउंड पर लेकर आईए अब इसका सबसे पहला solution तो यह है कि आपको मनरेगा को डबल लिमिट क करनी पड़ेगी यानि जादा से जादा लोगों को अर्बन एरियास में इंप्लॉइमेंट मिले इसकी भी गैरंटी आपको करनी पड़ेगी तब जाकर लोग वहां पर वापस भी आएंगे वहां पर आकर काम करना शुरू करेंगे और उनको यह बात की उम्मीद रहेगी कि उनको जाब मिलेगी गैरंटी है इसके अलावा आपको लोगों की डिमांड बढ़ाने की तरफ काम करना पड़ेगा और यही बात लगातार लोगडाउन के समय विपक्षी पार्टियां भी कही रही थी अगर आपको याद हो जेब में पैसा डालिए सीधे जेब में पैसा वो 20 लाग करोड का पैकेज कहां है बताइए ना उसका क्या असर आप पर हुआ कितना फाइदा आपको हुआ आप खुद ही समझ सकते हैं तो सबसे पहले जेब में पैसा डालने की ज़रूरत है तब जाके लोगों की खर्च करने की जो कपासिटी है वो बेटर होगी उनके अंदर उम्मीद और होगी और हां थोड़ा सा वो सिक्योर अपने आपको जरूर फील कर सकते हैं और साथ ही जिनके पास राशन काड नहीं भी है उन लोगों तक भी कितना ज्यादा एकसेस पहुचाया जाए इस बारे में भी हमको सोचना पड़ेगा कम से कम हमें यह आपके बोज थे यानि कि जो इतने दिनों से आपके उपर नहीं थे वो वापस से आने वाले हैं तो इसके उपर जरूर सोचना पड़ेगा कि इस मौरेटॉरियम को आगे भी एकसेंट करना पड़ेगा क्योंकि अभी भी आपके हाथ में पैसा नहीं है एक साथ बोज आ जा बोज है यह आपका अपना क्रियेटिग गौट महनत करते हैं बहुत सारी रिसर्च करके आप तक उस बात को कैसे आसान भाशा में पहुंचाया जाए यह सब करने की कोशिश करते हैं और उसके रिटर्न में सिर्फ और सिर्फ मुझे आपसे चीज चाहिए कि मेरा तो उनको भी शेयर कीजिए नमस्ते सत्यमेव जयते